गाल और बाल ही मस सजाओ आजकल बड़ा फैसन चला है गाल और बाल सजाने का नहीं एक आया था भी में यहीं बैठा होगा एक लड़का आजकल ऐसी फैसन ऐसी फैसन ऐसा फैसन चला है वो बाल है ना इधर से गाया इधर से गाया चार अंगुल इधर से गए, चार अंगुल इधर से गए, बीच में रखा हुआ है, मैंने का क्या हो गया इस आदमी को, फागल पन तो देखो, मैंने का यार यह है क्या, वो मैं बिहार कर रहा था, बिहार करते बंबई सी आ रहा था, हाईवे पे मैंने देखा, कि दो आजू कि इदर चार आंगल की ये चार अंगल की ये सर्विस लाइं चार अंगल की ये सर्विस लाएं बीच में फिलाई योबर वारे आदमी ट्रेफिक जाम कर रखा है बालों का बाल और गाल कोई सुंदर मत बनाओ बाल और गाल सुन्दर होने से कुछ नहीं होता है जवान को संदर बनाओ वाणी को संदर बनाओ तो सारी दुनिया अपने प्रती आकरसित हो जाया करती है कभी विचार किया हजार लीटर नीवू का रस कितना कितना हजार लीटर नीवू का रस यदि इस पंडाल में लाके रख दिया जाए एक भी चीटी उसकी तरफ आकरसित नहीं होगी 1000 लीटर नीवू का राज एक भी चीति उसके पास नहीं आएगी और एक बून चासनी गिरादी जाए हजारों चीतियां उसकी तरफ आकर सित्थ हो जाया करती है रहाजारों चीतियां उसकी तरफ आजाती है अप्नी बाणी को नीवू जैसा खट्ता मत बनाओ अपनी बाणी को चसनी जैसा मीठा बनाने का प्रयास करिए हजारों लोग आकर सित हो जाएंगे मीठी बाणी से हजारों लोग तुम्हारी तरह पाएंगे बाणी में मिठास होना खटा नीवू क्या दसा होती मालम नीवू की विचारा बजार से आता है यू यू दवाया जाता है दवाने के बाद उसे चाकू से काट दिया जाता है दो तुकड़े कर दिये जाते है फिर निचोड़ा जाता है और निचोड़ने के बाद सड़कों पर फैक दिया खटे जाओगे सड़कों पर फैके जाओगे सेकड़ों लोग तुम्हारे उपर लाते रखे निकल जाएंगे जासनी बनो मीठे बनो बाणी में बीना की जनकार होना चाहिए लेकिन आज बीना की जनकार नहीं बाणी में बाण बसे हुए है एक महा भारत का युद्धुवा इस दे नहीं हुआ है यह महा भारत जुए में हार जाने से भी नहीं हुआ है ध्यान रखे यह महा भारत शकुनी के पांसे बदलने से भी नहीं हुआ है यह महा भारत इस देश में अधी हुआ है तो ध्यान रखना द्रयोधन के कारण भी नहीं हुआ है यह महा भारत इस देश में भारत की रचना हुआ करती है मानिवर आप विचार करिये जब पांडमों को खंड प्रस्थ दिया गया कि जाओ प्रस्थ तुम्हें दिया जाता है पूरा हस्तनापुर द्रियोधन को दिया जाता है जान रखना प्रिस्थ आउ रखा शुले की बात हुई द्रियोधन ने खंड प्रस्थ दे दिया जहाना पानी वरस्ता था ना जहां फसल होती थी बंजर भूमी जाओ वहां रहो युदिश्थिर ने कहा अरजुन ने कहा कोई बात नहीं जडि हम में ताकत होगी खंड प्रस्थ को इंडर प्रस्थ बना करके रख दिया जाएगा त्याना रहे होसले बुलंद होना चाहिए घंड प्रस्थ देदिया कि जहां पर खंडरी खंडर है बंजर भूमी है पाचों पांड़ों ने पुरुशार्द किया मेहनत की खंड प्रस्थ को इंडर प्रस्थ में तबदील कर दिया और इतना सुन्दर बनाया आज कितने भी बड़े आर्किटेक्ट हों वो बेवस्था नहीं ला सकते हैं कैसे लोग थे कैसे बुद्धी थी उनकी बिना पढ़े लिखे भी इतना सब कुछ कर लिया करते थे इतना सुन्दर महल बनाया पूरी दुनिया में चर्चा हुई कि जैसे इन प्रस्त पहुँचा दुरियोधन इतना अद्वुत महल था जो दिखता था वो होता नहीं था और जो होता था वो दिखता दुरियोधन ने अपनी धोती समाली उसे लगा कि यार यहां तो पानी पानी दिखाई दे रहा है धोती समाल करके चल रहा है वहां तो पा पकड़ना अब क्या अपने को समालना इतना सुन्दर आखें फटी की फटी रह गई द्रयोधन की आगे वड़ा पानी था गिरा छपाक से पानी में पूरे कपड़े गिले हो गए जोरदार अठासवा जरोके से बड़ी जोर से ब्यंग की हसी आई उसने कहा देवर जी यह क्य द्रोपती की आवाज आई गिर गए समल के चलना सीखो देवर जी पानी में गिरा हुआ द्रयोधन भीगा हुआ द्रोपती ने कहां गिर गए न अब पता पड़ा कि इंडर प्रस्त क्या है और हस्तनापुर क्या है अरे तुम कैसे समलोगे अंधे का पुत्र अंधा ही होग बस यहां से महाभारत सुरू हो जाया करती है द्रोपती का चीरहनन महाभारत नहीं था जुए में हारना महाभारत नहीं था द्रोपती का एक तीखा बचन की अंधे का पुत्र अंधा ही होगा बस इतनी सी बचन महाभारत की रचना करते हैं त्यान रखिये उसी दिन द्रियोधन ने कसम खाली कि आज जो अपमान तुने मेरा किया है आज जो भरी सवा में तुने मेरा उकहास किया है तहर जा एक दिन भरी सवा में तुझे नगन नहीं किया तो मेरा नाम भी द्रियोधन नहीं होना चाहिए इतनी सी बात ध्यान रखना बड़ा आदमी तो छोड़ो छोटा सा तिनका का भी अपमान मत करना वरना कितने भी बड़े युद्धा बन जाओ एक तिनका आँख में चला जाए तो सारा युद्ध धरा रह जाया करता है ध्याना रखिए बाणी अच्छी बोलिए किसी को अपमानित मत करिए एक तीखे ब भारत की रचना करती ध्याना रखिए बीठा बोलो अच्छा बोलो विपत्तियों को आमंतर मत दो मुसीवत को आमंतर मत दो एक तीखा बचन हजार विपत्तियों को लेकर अपने साथ आया करता है ध्याना रखिए बोलो तो बोलो सदा मीथे बचन जो काम सक्ती से नहीं होत बुकाम मिठास से हो जाया करते है खुदा को भी पसंद नहीं शक्ती जुवान में इसलिए नहीं दी हड्दी जुवान में ध्यान रखिए पूरे सरीर में हड्दियां हैं जुवान में हड्दी नहीं हैं क्योंकि शक्ती पसंद नहीं करता वो इश्वर जुवान तो मुलायम होती है ध्यान है जुवान जितनी मुलायम है बचत उससे ज़्यादा मुलायम होना चाहे है एक भाइवारत राख Latla जुवान्स तो विलकल नहीं हो एक भी अप् 對不對 क्यों तो अबार मत्वालो समय हड़ियों नहीं होती है लेकिन ताकत इसनी है कि सारी हड़ियां तुड़वा के रख देगी ध्यान रखना एक भी हड़ियां तुड़वा देगी तुम्हारी भूत महत्पूने जवान का ध्यान रखना आख एक है आख दो है काम एक है यह आख भी देखती है यह आख भी देखती है कान दो है, दाया कान भी सुनता है, बाया कान भी सुनता है, नासा द्वार दो है, दाई नासिका, राम देव बाबा, अनलोम बिलो, दो होती है, जान रखे, विचार कर, बड़ी दिक्कत हो गए इस देश, किसमत है मेरी कितनी महला हैं, और इतने पुरुष मेरे प्रवचर मे आ रहे हैं बने ताइम किसके पास मेहलाओं के पास तो और भी नहीं है एक महला से मैने पूशा्द प्रवचन में नहीं आती माराज में यह एक क्यों नहीं आती है पुल्ही आती है मुर्य करूं क्या महाढ़ाज रात को बारदा अवजे तक पुर्फिन बाद को काम एक ही है दो हाथ है काम एक ही है दो पेर है काम एक ही है दोनों पेर चला करते हैं लेकिन जुवान अकेली है इकलोती है इकलोती उलाद है अपनी लीलावती साली लीला यही कराती है यही रास लीला करा दे यही राम लीला करा दे लीलावती का साधान इस लीलावती से दो अंगुल की जुवान पांच फिट के सरीर का सकते अनास करा सकती है ध्यान रखे यह जो लीला वती है इस पे कं ट्रोल रखो यह जो लीला वती है बहुत नटक्त काम करती है पूरे सरीर में अकेली है एकलोती अौलाद है इस मूँ की लिकने एक बाद ध्यान रखना ये जो लीलावती है ना है तो अकेली काम डवल करती है ध्यान रखना एक चकना और एक बकना ध्यान रखे जो दो है वो एक काम करते जो अकेली है वो ये चक्ती भी है और मीठा खाना याद रहा पर मीठा बोलना भूल गए ध्यान रखे एक तोता तीखा तीखा खाता है मिर्च खाता है तोता मीठा मीठा बोलता है और हम मीठा मीठा खाते हैं बोल दो तीखा तीखा बोलते हैं हमें जुवान से जुवान को शमाल के रखो बाणी शुन्दर बनाओ एक कितनी भी सुन्दर महला हो खूप शूरत महला हो आसमान से उत्री हुई परी हो ध्यान रखो आप सोचते हो ना कि थोड़ी से लिपिष्टिक से हम बड़े अट्रेक्टिव लगेंगे नहीं नहीं ओठ कितने भी सुन्दर बना लो कितने भी लिपिष्टिक लगा लो कितने भी पतले ओठ हो जाएं तुहारे कितने भी गुलावी ओठ हो जाएं लेकिन वानी कड़वी हो तो बताई आपका सुन्दर कितनी दे टिकने वाला है ओठों का सौंदर यह ज्यादा नहीं तिका करता है, मुझे तो समझ नहीं आता है, यह महलाएं लिपिष्टिक लगा के अपने को सुंदर समझती है, आदमी तो लिपिष्टिक नहीं लगाता ना, नहीं बारमती का मुझे पतन, लगाते हैं क्या, नहीं लगाते हैं, एक बात सवाख रख वद्टाओं की मतलब है कि तक इस लिकति नहीं अच्छी हो चहरी की संदर्ता किती देर की आदे घंटे एक बात बताओ एक सुन्दर चेहरे को एक बार देखोगे दो बार देखोगे तीन बार बार देखोगे उस चेहरे से भी जी भर जाएगा ध्यान रखे ध्यान रखना ज्यादा सुन्दर चेहरा कितने दिन अच्छा लएगा एक साल दो साल कितनी भी सुन्दर पत्नी ले आओ वेका साल बर बाद तो वही हालत है कि वो बड़ बड़ा रही है अपन चुप चाप सुन रहे हैं बैट करके खाना खाएगी तभी बोलेगी ज्यान रखना आदमियों की जिंदगी इसी में विचारे हर ठके हुए हारे हुए तो आते हैं दुकान से वो जैसे ही आया और इनकी रामाइन सुरू हो जाया करती है दिवरानी ने ये कहा जिठानी ने बोका तेरी अम्मा ने ये परस्ते भी जा रही है महलाओं से निवेदन है जब पती घर में आये तो सकी थाली में रोटी परोश रोटी दिनभर की कि वेच किछ मत परोशो उसकी राली में वरना ठाली भैट कर गे इतना परिसाँ उसी समय मेन एक महला से खाती है क्यों बोलती हो वोले खाती ही समय तो चुप-चाप सुनता है मुँवेरोटी रहती है अपनी बोलती जा नहीं जा रही है वह एक भुणते जा रहा है क्या करे इधर सुनहीं लेफार no एबढ़ा एकिनारे खुकट्था सिकता है ना थे शक्ट रहते wreckody एक हासे हेव्हां कर्ते जा रहा भुट्था सिकते आरहा ही अध्योंतिय में से जार सिकते का रहा सिकते आरहैं क्या क्या रोटी काई भिचादा काकते ऐस मैं तो कहा है कुट्ते को भी परेसान ये तो फेद क्या बोली इतनी तेज हैं बारा मुटी की महला है इतनी तेज इतनी तेज इतनी तेज कि एक दिन दो पती पत्नी बजार गए पती ने पत्नी से कहा तू कहे फैसन है तू कहे तो एक कुटा खरीद ले पत्नी ने उपर से नीचे तक देखा बोले क्या जरूरत है बोले जब से तुम मिले हो कौन बोला हर तमना पूरी हो गई मेरी ध्यान रखिये माझे बाद एक बच्चा रो रहा था बहुत जोरा से रो रहा था पत्मी ने कहा देख भी नहीं सकते हो बच्चा रो रहा है कि इज्गे में ये लिए फैले सुन तो ले कोई के लिए रोरा है और पोरा उलिन यह पहले सुन हैं वले क्या यह रो रहा है कि मुझे गडे बैठना है पत्नी का कंदे पे एठा के टीन चक्कर नहीं लगा सकते क्या कुछ लोगों को घर जाके समझ में आएगा एक बार यही तुर गटना गट गई एक बच्चे ने पूछा अपनी मम्मी से कि मम्मी एलबन देख रहा तो साधी का बोले पापा गोड़े पे बैठ के आ रहे हैं बोले हां मम्मी एक बाद बता यह साधी में दूला गोड़ी पर बैठ करी क्यों आता है गधे पे बैठ के क्यों नहीं आता है बोले बेटा एक गधा दूसरे गधे पे नहीं बैठ सकता है थ्यान रखी मान नीठा बहुत नीठा बहुत नीठा बहुत नीठा बहुत नीठा बहुत नीठा बहुत नीठा लिपिष्टिक से जीवन सुन्दर नहीं होता है लिपिष्टिक की सुन्दरता एक दिन दो दिन तीन दिन साल भर बाद वो चहरा बेकार लगने लगता है यहां रखना लेकिन बाणी मीथी हुई न तो मिलते समय भी अच्छा लगता है और बिछड़ जाओ मीथी बानी की याद जब जब आती है तब तक सुक की अनभूतियां प्रारम वजाया करती हैं मीथी बानी तो वह होती है बिछणने के बाद भी आदमी को याद रहा करती है मैंने बारमती में अभी जादा घूमा नहीं हूँ उदर गया था पीछे एक दिन इतने सुन्दर मकान मैंने का क्या गजब कर रही है भाई मैं तो आया था गाउं समझ के लेकिन ये तो सहरों को भी पीछे कर रहा है ज्यान रखी डाउट है तो तालीमत बजा इतने मकान इतने खूबशूरत फरनीचर लगा है मकानों में विदेशी टाइल लगे हुए है ध्यान रखना इतनी सुन्दर डिजाइन है महंगा फरनीचर महंगी कार खड़ी है दरवाजी के बाहर विदेश से परदे मंगा के लगाए गए है एक से एक सीनरी लगी हुई है खू सुन्दर कि उसमें अपना चेहरा दिखाई दे जाए एक बात बताओ मेरे भाई जिसका बहुत महंगा मकान हो बहुत सुन्दर फरनीचर लगा हो बहुत अच्छा सोपा सेट हो डाइनिंग सेट बहुत सुन्दर हो ट्रेसिंग टेविल बहुत सुन्दर हो अलमारियां सब कुछ सुन्दर हो आपकी देख कर आँखें फटी की फटी रह जाएं कितना सुन्दर मकान है लेकिन एक बार बताएए सब कुछ सुन्दर हो लेकिन उसमें रहने वाले को बोलने का तमीज ना हो बत तमीजी से बात करता हो एक गिलास पानी भी ना पिलाता हो और तुम कहा कि भाई साब आए बैठिये तो बताए ये उस मकान की सुन्दरता याद रहेगी आपको जाने के बाद या उस आदमी का वेवहार याद रहेगा आपको जाने के बाद ध्यान रखिये आप उस घर से निकल के जाएंगे जिस मकान को बहुत सुन्दर कह रहे थे वो मकान डि लेकिन जैसे ही तुम जाते हो बड़े आदर से बोलता है बड़े अदब से बात करता है आईए बाइसाब बैठिए ठंडा लेंगे या गरम लेंगे आप क्या लेना चाहते हैं मीठा लेंगे नमकी अरे नहीं कुछ आरे बाइसाब आए हो कुछ तो लेकर जाना पड़ेगा एसा नहीं हो सकता हमारे यहां कपकप अधारते हो आपको जरूर कुछ लेना होगा आपको भूक भी नहीं है तो भी उसके बेवहार और मिठास के कारण आपको खाना पड़ेगा आप एक बात बताईए मेरे भाई जब आप घर चले जाओगे वो सुन्दर मकान याद करोग सुन्दर मकानों को याद नहीं किया जाता है सुन्दर वानी और वेवहार को याद रखा जाता है